चलिए आज बात करते हैं प्रकाश की प्रकृति या फिर नेचर ऑफ़ लाइट की। प्रकाश की प्रकृति को दो थ्योरीज या दो सिद्धांतों के द्वारा समझा जा सकता है। इसमें पहला सिद्धांत है कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ़ लाइट या प्रकाशीय कणिका सिद्धांत और दूसरा सिद्धांत है प्रकाश का तरंग सिद्धांत या फिर वेव थ्योरी ऑफ़ लाइट। तो पहले हम देखते हैं ये प्रकाशीय कणिका सिद्धांत या कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ़ लाइट क्या है। तो न्यूटन ने ये थ्योरी दी थी, प्रकाशीय कणिका सिद्धांत। न्यूटन के अनुसार जो प्रकाश होता है वह बनता है कणों से मिलकर और इन्हीं कणों को बोला जाता है प्रकाशीय कणिका और इसीलिए सिद्धांत को नाम दिया गया प्रकाशीय कणिका सिद्धांत। ठीक है, अब जो ये सिद्धांत था ये काफी सारी प्रकाशीय घटनाओं जैसे कि परावर्तन, अपवर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन इत्यादि को तो ये समझा पाया, तो यहाँ पर तो ये सफल सिद्ध हुआ या सफल साबित हुआ। ठीक है, लेकिन कुछ प्रकाशीय घटनाएँ जैसे कि व्यतिकरण अर्थात इंटरफेरेंस, विवर्तन अर्थात डिफ्रैक्शन, ऐसी कुछ घटनाओं को ये नहीं समझा पाया, अतः ये यहाँ से विफल या असफल साबित हुआ। तो इसलिए कुछ टाइम के बाद प्रकाशीय कणिका सिद्धांत को असफल साबित कर दिया गया और फिर प्रतिपादन हुआ तरंग सिद्धांत का या फिर वेव थ्योरी ऑफ़ लाइट का, जिसका जो प्रतिपादन है वह किया गया सी हाइगेन के द्वारा। तो हम लोग अब आगे इस चैप्टर में इसी सिद्धांत के बारे में बात करेंगे अलग-अलग तरीके से। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं उनकी प्रकृति किस प्रकार की होती है, या फिर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं उनकी जो वेव नेचर है वह किस प्रकार से होता है। तो चलिए इस पर बात करते हैं। तो सबसे पहले मैक्सवेल ने बताया कि जो प्रकाश होता है वह एक्स किरणों, गामा किरणों तथा ऊष्मा इत्यादि के रूप में ऊर्जा विकिरित करता है, जिन्हें बोला जाता है विकिरण ऊर्जा। और जो ये तरंगें होती हैं ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड यानी कि विद्युत क्षेत्र, जो ये रेड रेड कलर से आपको दिख रहे हैं ना, ये विद्युत क्षेत्र घटक है। ठीक है, और मैग्नेटिक फ़ील्ड यानी कि चुंबकीय क्षेत्र, जो आपको ये नजर आ रहा है ब्लू ब्लू कलर का, ये है चुंबकीय क्षेत्र घटक। तो इस रूप में इनका व्यवहार होता है और इसीलिए इनको बोला जाता है विद्युत चुंबकीय तरंगे। क्यों? क्योंकि इनका व्यवहार होता है किसकी तरह?
विद्युत क्षेत्र और मैग्नेटिक फ़ील्ड यानी कि चुंबकीय क्षेत्रों की तरह। ठीक है? तो ये सबसे पहली बार मैक्सवेल ने बताया और इनके जो कुछ गुण थे वो हम लोग देखेंगे। अब आप ये देख रहे होंगे कि ये लैम्डा लिखा हुआ है, ये क्या होता है, ये सी लिखा हुआ है, ये क्या होता है। तो ये हम लोग आगे जब इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे तब हम बात करेंगे विद्युत चुंबकीय तरंगों के कुछ अभिलक्षणों के बारे में। तो अभी आज के लिए हम कुछ मुख्य गुण जानने वाले हैं विद्युत चुंबकीय तरंगों के। तो इसमें जो सबसे पहला गुण है वह है कि ये विकिरण या तरंग के रूप में ऊर्जा का लगातार उत्सर्जन करते हैं। ये बात तो मैक्सवेल ने बोली थी, है ना? और ये हमने शुरू में ही डिस्कस कर लिया कि उन्होंने क्या बोला था कि जो प्रकाश तरंगे होती हैं वे लगातार ऊर्जा का क्या करती रहती है, उत्सर्जन करती रहती है, ठीक है। दूसरी बात इसमें ये थी कि विकिरण वैद्युत और चुंबकीय क्षेत्रों से संबंधित होते हैं, जो कि हमने इस डायग्राम में देख लिया, है ना। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और मैग्नेटिक फ़ील्ड से रिलेटेड होते हैं, जो एक दूसरे के तथा साथ ही विकिरण के संचरण की दिशा के भी लंबवत होते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है और ये मैग्नेटिक फ़ील्ड है, ये एक दूसरे के क्या है, लंबवत है। और साथ ही साथ जो ये संचरण की दिशा है, जो ये डायरेक्शन आपको दिख रही है, ये तरंगों के संचरण की दिशा है, जिस तरफ़ को तरंगे क्या कर रही हैं, गति कर रही हैं या संचरित हो रही हैं, ठीक है। तो ये इस संचरण की दिशा के भी लंबवत होते हैं और एक दूसरे के, यानी कि विद्युत क्षेत्र और मैग्नेटिक फ़ील्ड एक दूसरे के भी लंबवत होते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया। तीसरा पॉइंट है कि ये सभी तरंगे प्रकाश के वेग से गतिमान होती हैं। तो प्रकाश का वेग क्या होता है? ये होता है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो इस वेग से ये तरंगे क्या होती हैं, गतिमान होती हैं या चलती हैं। कौन सी तरंगे? वैद्युत चुंबकीय तरंगे। और इनका एक और गुण ये भी है कि इन तरंगों के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, कोई मीडियम नहीं चाहिए, ये निर्वात या फिर वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती हैं। जैसे कि हमने देखा है कि जो सूर्य का प्रकाश होता है, है ना, वह जब पृथ्वी तक पहुँचता है या जो ये किरणें हैं पृथ्वी तक पहुँचती हैं, तो ये कहाँ से पहुँचती हैं? अंतरिक्ष से होकर पहुँचती है, है ना। तो ये तो है सूर्य और इसकी किरणें, प्रकाश किरणें कहाँ तक पहुँच रही हैं? पृथ्वी तक, ठीक है। तो उस बीच में कोई भी फ़िज़िकल मीडियम या भौतिक माध्यम नहीं होता है। तो ये कहाँ से आती हैं? ये आती हैं निर्वात से, ठीक है। तो इससे क्या प्रूफ होता है? इससे ये प्रूफ होता है कि ये तरंगे अपने संचरण के लिए या गति के लिए इन्हें किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ये निर्वात या फिर वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती हैं। तो ये तो कुछ मुख्य गुण थे वैद्युत चुंबकीय तरंगों या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के। अब अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे इन तरंगों के कुछ अभिलक्षणों को।
चलिए आज देखते हैं कि विद्युत चुंबकीय तरंगे या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के कुछ अभिलक्षणों को पदों के रूप में किस प्रकार से अभिव्यक्त किया जाता है और परिभाषित किया जाता है। तो देखिए, ये है एक वैद्युत चुंबकीय तरंग और जो वैद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, वे संचरण करती हैं श्रृंगों अर्थात क्रेस्ट और गर्तों अर्थात ट्रफ के रूप में। तो ये कहलाते हैं श्रृंग, जिन्हें हम बोलते हैं क्रेस्ट, ठीक है? ये श्रृंग है। इनको क्या बोला जाता है? क्रेस्ट, ठीक है? और ये होते हैं गर्त तो ये हैं गर्त, जिन्हें बोला जाता है ट्रफ। तो यहाँ पे लिख लीजिए, ये हो गए गर्त और इन्हें बोला जाता है ट्रफ, ठीक है? तो इतना समझ में आया कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, वे श्रृंगों और गर्तों के रूप में संचरण करती हैं। अब जो दो श्रृंग होते हैं ना, इनके बीच की डिस्टेंस को बोला जाता है तरंग दैर्ध्य या फिर वेवलेंथ लैम्डा, या फिर जो दो गर्त होते हैं इनके बीच की डिस्टेंस को भी क्या बोला जाता है, लैम्डा या फिर वेवलेंथ या फिर तरंग दैर्ध्य, ठीक है। तो एक टर्म हमको समझ में आया कि वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य क्या होती है और इसे किससे प्रदर्शित किया जाता है, लैम्डा से, ठीक है। या फिर जो एक वेव होती है या तरंग होती है, जब वह अपनी एक साइकिल पूरी कर लेती है तो उसने जितनी भी दूरी उस साइकिल को पूरा करने में तय की होती है, वह डिस्टेंस या वह लंबाई या फिर वह दूरी भी लैम्डा या फिर वेवलेंथ कहलाती है। देखिए, इस वेव ने अगर यहाँ से चलना शुरू किया, ठीक है, तो इसने अपनी साइकिल कहाँ पर आकर पूरी करी, यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक जितनी भी इसने डिस्टेंस ट्रेवल की है, वही उसकी तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ या फिर लैम्डा से उसको प्रदर्शित किया जाएगा। लेकिन जनरली तो दो क्रमागत श्रृंगों के बीच की दूरी या फिर दो क्रमागत ट्रफ्स या फिर गर्तों के बीच की दूरी ही वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य कहलाती है। तो चलिए इसको परिभाषित करते हैं। तो दो क्रमागत श्रृंगों अथवा गर्तों के बीच की दूरी, यानी कि दो क्रम से आने वाले जो श्रृंग हैं या फिर क्रेस्ट हैं, एक के बाद एक आनी चाहिए। ऐसा नहीं होगा कि इस श्रृंग या इस क्रेस्ट से लेके इस वाले क्रेस्ट तक की दूरी को तरंग दैर्ध्य नहीं बोलेंगे, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को क्या बोलेंगे हम, तरंग दैर्ध्य बोलेंगे, ठीक है। तो इसकी परिभाषा नोट कर लीजिए कि दो क्रमागत श्रृंगों अर्थात क्रेस्ट्स अथवा गर्तों अर्थात ट्रफ्स के बीच की दूरी को ही क्या बोला जाता है, तरंग दैर्ध्य या फिर वेवलेंथ बोला जाता है।
अब वेवलेंथ का या तरंग दैर्ध्य का मात्रक हम क्या क्या लिख सकते हैं? तो इसको कई अलग अलग मात्रकों के रूप में लिखा जाता है, जैसे कि एंगस्ट्रॉम के रूप में इसको लिखा जाता है, या फिर इसको माइक्रोन के रूप में लिखा जाता है, ये माइक्रोन का साइन है, ठीक है? या फिर नैनोमीटर के रूप में लिख सकते हैं आप, या फिर पिकोमीटर के रूप में लिख सकते हैं आप, या फिर मिली माइक्रोन के रूप में आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है? अब हम देखेंगे कि ये जो सारे मात्रक हैं, ये जो एसआई इकाई होती है मीटर, उससे कैसे रिलेटेड है। तो देखिए, एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है ten to the power minus ten metre के। ये सारे मात्रक कन्वर्ट करने के लिए आपको न्यूमेरिकल्स में यूज हो सकते हैं, तो इसलिए इनको ढंग से समझ लीजिए और नोट करते रहिए। तो एक एंगस्ट्रॉम इक्वल्स टू होता है ten to the power minus ten metre के। वहीं एक माइक्रोन बराबर होता है ten to the power minus six metre के, ठीक है। उसी प्रकार से एक मिली माइक्रोन, एक मिली माइक्रोन बराबर होता है ten to the power minus nine metre के, ठीक है। और एक नैनोमीटर तो आपको पता ही है किसके बराबर होता है, ये होता है ten to the power minus nine metre के, ठीक है। उसी प्रकार से आप लोगों को ये भी मालूम है कि एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है ten to the power minus twelve metre के, ठीक है। तो आप एक टर्म समझ गए वैद्युत चुंबकीय तरंगों के अभिलक्षण से रिलेटेड तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ। वेवलेंथ क्या होती है? दो क्रमागत श्रृंगों अर्थात क्रेस्ट्स अथवा दो क्रमागत गर्तों अर्थात ट्रफ्स के बीच की जो डिस्टेंस होती है या जो दूरी होती है वही क्या कहलाती है? वेवलेंथ कहलाती है। और इसे किससे प्रदर्शित किया जाता है? इसे प्रदर्शित किया जाता है लैम्डा से, ठीक है। तो ये होता है लैम्डा का साइन, तो ये अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट टर्म की बात करते हैं। तो नेक्स्ट टर्म है आयाम या फिर एम्पलीट्यूड। इसे पहले समझ लेते हैं, फिर इसकी परिभाषा नोट करेंगे। देखिए, कोई भी श्रृंग या फिर क्रेस्ट जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो इसकी ऊंचाई कितनी है, ये होता है आयाम, यही कहलाता है आयाम। या फिर किसी गर्त की गहराई कितनी है, ये भी क्या कहलाएगा, एम्पलीट्यूड या फिर आयाम, ठीक है। तो आयाम समझिए आप क्या होता है। आयाम होता है किसी श्रृंग अर्थात क्रेस्ट की ऊंचाई या फिर गर्त अर्थात ट्रफ की गहराई को ही हम क्या बोलते हैं, आयाम बोलते हैं किसी वैद्युत चुंबकीय तरंगों में। तो चलिए इसकी परिभाषा नोट करते हैं। तो एम्पलीट्यूड को डिफाइन करते हुए आप लोग लिख सकते हैं कि किसी तरंग के श्रृंग की ऊंचाई या फिर गर्त की गहराई क्या कहलाती है? आयाम कहलाती है, ठीक है? तो जो आयाम होता है उसका मात्रक लंबाई के ही जितना होता है, क्योंकि ये क्या दर्शा रहा है? ऊंचाई और गहराई, है ना? तो ये लंबाई के ही जैसा मीटर, सेंटीमीटर इत्यादि में लिया जा सकता है। और इसे हम लोग शो करते हैं एम्पलीट्यूड को स्मॉल ए से। तो कहीं पर आपको स्मॉल ए नजर आएगा तो वह क्या दर्शा रहा है? एम्पलीट्यूड या फिर आयाम को दर्शा रहा है। अब बात करते हैं एक और टर्म की। तो अगला पॉइंट है फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति। आवृत्ति क्या होती है? किसी तरंग की एक सेकंड में कंपनों की जितनी संख्या होती है उसे ही हम क्या बोलते हैं? आवृत्ति, या फिर उसे ही क्या बोला जाता है? फ्रीक्वेंसी। तो बस इतना याद रखना है, एक सेकंड में कंपनों की संख्या को ही हम लोग क्या बोलते हैं? उस तरंग की आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी कितनी है। या फिर हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि किसी एक सेकंड में कोई तरंग ने कितनी वेवलेंथ क्रॉस की है, ठीक है, कितनी वेवलेंथों की संख्या उसने एक सेकंड में क्रॉस की है या वो उनसे गुजरी है, तो उसे भी हम क्या बोलेंगे? उसकी आवृत्ति बोलेंगे। और तरंग दैर्ध्य क्या होती है? अभी अभी हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया था। क्या होती है तरंग दैर्ध्य? दो श्रृंगों अर्थात क्रेस्ट्स, दो क्रमागत श्रृंगों, है ना, उनके बीच की दूरी, या फिर दो गर्तों अर्थात ट्रफ्स, दो क्रमागत गर्तों, है ना, इनके बीच की दूरी को ही क्या बोला जाता है? वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य। तो आप लोग फ्रीक्वेंसी या फिर आवृत्ति को परिभाषित करते हुए बोल सकते हो कि एक सेकंड में जितनी भी कंपनों की संख्या हुई है या फिर एक सेकंड में गुजरने वाली तरंग दैर्ध्यों की संख्या ही क्या कहलाती है? आवृत्ति कहलाती है। तो अब नोट कर लेते हैं कि जो ये आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी होती है इसकी इकाई क्या होती है? इसकी इकाई होती है सेकंड की पावर माइनस वन, या फिर आप इसको क्या लिख सकते हैं? आप इसको लिख सकते हैं वन अपॉन सेकंड, ठीक है। और जो ये सेकंड की पावर माइनस वन है इसको बोला जाता है हर्ट्ज, ठीक है। तो जो आवृत्ति है उसकी इकाई या मात्रक के रूप में आप हर्ट्ज का प्रयोग भी कर सकते हो, जिसको ऐसे दिखाया जाता है, और इसके लिए आप सेकंड की पावर माइनस वन का प्रयोग भी कर सकते हो। यहाँ पर जो ये एक हर्ट्ज होता है ये बराबर होता है एक चक्कर प्रति सेकंड के, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि एक हर्ट्ज बराबर होता है एक चक्कर प्रति सेकंड के। तो इतना समझ गए आप लोग। अब इसमें एक बात और है कि जो ये आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी होती है इसे हम दिखाते हैं इस प्रकार से, और इसे बोला जाता है न्यू।
ठीक है? तो इससे हम लोग आवृत्ति को डिनोट करते हैं या फिर प्रदर्शित करते हैं। अब बात करते हैं हम अगली टर्म की। तो अगला टर्म या अगला पद है वेग या फिर वेलोसिटी। इसको आप लोग फिजिक्स में भी पढ़ते होंगे। वैसे ही है सेम टू सेम तरंग के लिए भी कि एक सेकंड में चली गई रेखीय दूरी किसके द्वारा? तरंग के द्वारा एक सेकंड में चली गई रेखीय दूरी को हम क्या बोलते हैं? वेग बोलते हैं या फिर क्या बोलते हैं? वेलोसिटी बोलते हैं। ठीक है? तो जो वेग होता है, इसे प्रदर्शित किया जाता है किसके द्वारा? इसको प्रदर्शित किया जाता है स्मॉल सी के द्वारा। ठीक है? और जो इसका मात्रक होता है, वह क्या हो जाएगा? तो देखिए क्या लिखा गया है, एक सेकंड में चली गई रेखीय दूरी। दूरी का मात्रक क्या होता है? मीटर। और कितने सेकंड में? एक सेकंड में, यानी कि अपॉन क्या हो जाएगा? टाइम, यानी कि समय। कितना हो गया? सेकंड। तो क्या मात्रक हो गया? मीटर प्रति सेकंड। या फिर हम इसको और क्या बोल सकते हैं? या हम इसको बोल सकते हैं मीटर सेकंड की पावर माइनस वन। ठीक है? तो ये हो गया वेग या फिर वेलोसिटी इन तरंगों के लिए, वैद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की। नेक्स्ट टर्म है तरंग संख्या या फिर वेव नंबर। तो देखिए, तरंग संचरण की दिशा में इकाई लंबाई में आने वाले तरंग दैर्ध्यों की संख्या ही तरंग संख्या या फिर वेव नंबर कहलाता है। इसको हम कैसे समझेंगे? तो देखिए, एक तरंग है, ठीक है, ये इस तरीके से तरंग है, ठीक है। मान लिया यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई है वह हमने ले ली एक सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस इकाई लंबाई में या फिर इस इकाई दूरी में आने वाली जितनी भी वेवलेंथ हैं या फिर तरंग दैर्ध्य हैं, उनकी संख्या ही क्या कहलाएगी? वेव नंबर या फिर तरंग संख्या कहलाएगी, ठीक है। अब हमको पता है वेवलेंथ कैसे ज्ञात की जाती है। दो क्रमागत श्रृंगों अथवा गर्तों के बीच की दूरी ही क्या कहलाती है? लैम्डा या फिर वेवलेंथ कहलाती है। तो इस प्रकार से क्या होगा कि एक इकाई लंबाई में आने वाली जितनी भी वेवलेंथ्स होंगी उनकी संख्या ही तरंग संख्या को डिनोट करेगी, ठीक है। अब जो ये तरंग संख्या होती है इसे शो किया जाता है या इसे हम प्रदर्शित करते हैं न्यू बार से। आपको याद है न्यू किसका प्रतीक था? ये था फ्रीक्वेंसी या फिर आवृत्ति का प्रतीक, और इसके ऊपर से एक बार लगा देना है आपने तो वह प्रतीक बन जाएगा किसका? तरंग संख्या या फिर वेव नंबर का, ठीक है। तो जो तरंग संख्या होती है यानी कि न्यू बार होता है, यह बराबर होता है वन अपॉन लैम्डा या फिर वन अपॉन वेवलेंथ या फिर वन अपॉन किसके? तरंग दैर्ध्य के, ठीक है? यानी कि अगर आपको इस न्यू बार अर्थात तरंग संख्या या वेव नंबर की गणना करनी है तो आपको वन अपॉन लैम्डा या फिर वन अपॉन वेवलेंथ करना होगा, जिससे कि आपको तरंग संख्या या वेव नंबर की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है? तो ये तो कुछ अभिलक्षण थे वैद्युत चुंबकीय तरंगों के, जिन्हें हमने पदों के रूप में व्यक्त करने की कोशिश की। और ये जो पद हैं या ये जो टर्म्स हैं, ये अलग अलग क्वेश्चंस में या न्यूमेरिकल्स में पूछे जाते हैं और हमें वैसे भी पता होना चाहिए, ठीक है? तो देखिए, अब एक और बात है, इसमें कुछ फॉर्मूले हैं इनसे रिलेटेड, जैसे कि तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति और तरंग संख्या में हम लोग संबंध देखेंगे अलग अलग फॉर्मूले या फिर सूत्रों के बेसिस पर, ठीक है? तो सबसे पहले तो कुछ सूत्र हम लोग नोट कर लेते हैं। तो देखिए, c यानी कि वेलोसिटी बराबर हो जाता है लैम्डा इंटू न्यू के। C क्या है? वेलोसिटी या वेग, ठीक है। लैम्डा है वेवलेंथ और न्यू क्या होती है? फ्रीक्वेंसी या फिर आवृत्ति, ठीक है। तो एक फॉर्मूला तो आपके पास ये हो गया, या फिर ये एक संबंध भी हो गया किस किस के बीच में? वेग, वेवलेंथ यानी कि तरंगदैर्ध्य, फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति के बीच में। या फिर इसी फॉर्मूले के बेसिस पे आप लोग और क्या लिख सकते हैं? आप लोग फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति न्यू इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं? सी अपॉन लैम्डा। तो एक संबंध ये इस प्रकार से भी हो गया, कहीं क्वेश्चंस में आपके काम आ सकता है, ठीक है। अब देखिए जो लैम्डा होता है वह किसके बराबर होता है? लैम्डा बराबर होता है वन अपॉन न्यू बार या फिर वेव नंबर के, है ना, या फिर वेव नंबर बराबर होता है वन अपॉन लैम्डा, ठीक है। अभी अभी थोड़ी देर पहले ही हमने डिस्कस कर रखा है। तो ये न्यू बार क्या है? वेव नंबर है या फिर तरंग संख्या है। और जो ये लैम्डा है ये क्या है? ये है वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य, ठीक है। तो एक संबंध ये हो गया और इसी से आप लोग एक संबंध और ज्ञात कर सकते हैं। क्या? देखिए यहाँ पर न्यू है, यहाँ पर सी है, ठीक है, और ये लैम्डा है। लैम्डा की जगह पर आप लोग इसकी वैल्यू रख दीजिए, वन अपॉन न्यू बार की वैल्यू रख दीजिए। तो देखते हैं क्या आंसर आता है। तो हमने लिखा nu equals to C upon lambda की वैल्यू कितनी है? वन अपॉन न्यू बार, ठीक है। अब ये न्यू इस न्यूमरेटर में सी के साथ में जाके क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा? सी न्यू बार, ठीक है? तो एक संबंध इस तरीके से भी हमारे पास हो गया और इसका यूज़ हम लोग किसमें कर सकते हैं? किसी भी न्यूमेरिकल में कर सकते हैं। तो ये कुछ फॉर्मूले कह सकते हैं या तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति, तरंग संख्या और वेग के बीच में संबंध कह सकते हैं, ठीक है? तो इनको आपने अच्छे से याद कर लेना है और इनका रिवीजन करते रहना है, कहीं पे क्वेश्चंस में पूछे जाएँ तो इनका आप यूज़ करेंगे, ठीक है? चलिए तो आज इतना ही पढ़ते हैं, फिर अगले लेक्चर में हम कुछ नए टॉपिक पे बात करेंगे। विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। तो देखिए, जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, यानी कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं, जैसे कि आप इसमें उदाहरण के रूप में ले सकते हैं सूर्य का प्रकाश। जब सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुँचता है तो उस प्रकाश में बहुत सारी अलग-अलग तरंग दैर्ध्यों और अलग-अलग आवृत्ति की क्या होती हैं, तरंगें होती हैं। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं या विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, उनमें भिन्न-भिन्न आवृत्तियों यानी कि जिसे हम न्यू से डिनोट करते हैं, वह भिन्न-भिन्न वेवलेंथ्स यानी कि जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, लैम्डा से, ठीक है। तो भिन्न-भिन्न आवृत्तियों और अलग-अलग तरंग दैर्ध्य वाली क्या होती हैं, विकिरणें होती हैं या फिर तरंगें होती हैं, ठीक है, जिससे निर्मित होता है एक स्पेक्ट्रम और इसी को क्या बोला जाता है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं इसमें जितना हमारे लिए ज़रूरी है हम उतना ही पढ़ेंगे, बाकी इसका एक डायग्राम आपकी बुक में दिया गया है, आप उसमें से जो विभिन्न तरंगों की रेंज है या फिर वेवलेंथ्स हैं या फ्रीक्वेंसीज हैं उनको भी नोट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को यहाँ पर एक बात ये बताती हूँ कि विभिन्न जो किरणें होती हैं विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में, ठीक है, अगर उन्हें हम लोग वेवलेंथ के आधार पर लिखें तो देखिए इसमें सबसे अधिक वेवलेंथ यानी कि जो लैम्डा का मान है वह होता है रेडियो तरंगों का, ठीक है। तो जो ये मैंने एरो का साइन बनाया है इसका ये मतलब है कि जो लैम्डा है या फिर वेवलेंथ है तो ये वेवलेंथ का या फिर तरंग दैर्ध्य का बढ़ता हुआ मान दिखा रहा है। तो इससे हम लोग ये समझ सकते हैं कि गामा किरणों का जो वेवलेंथ है या फिर तरंग दैर्ध्य है वे इन सभी किरणों में सबसे कम है, उससे ज्यादा एक्स किरणों की है, फिर उससे ज्यादा पराबैंगनी किरणों की है जिनको अल्ट्रावायलेट रेज बोलते हैं, ठीक है। फिर दृश्य किरणें या फिर दृश्य प्रकाश जिसको हम देख सकते हैं, ठीक है, विजिबल लाइट, फिर अवरक्त किरणें यानी कि इन्फ्रारेड रेज, और उसके बाद सूक्ष्म तरंगे यानी कि माइक्रोवेव्स, और फिर जो सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य वाली वेव्स होती हैं वो होती हैं रेडियो तरंगे, ठीक है।
तो अगर लैम्डा का मान सबसे ज़्यादा रेडियो तरंगों के लिए है और सबसे कम इन सारी जो रेज हैं उनमें से अगर गामा किरणों के लिए है तो इसका मतलब जो आवृत्तियों का मान है वह इनमें कैसे हो जाएगा? लैम्डा का मान इधर साइड को क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। तो इसके बेसिस पे हम लोग बोल सकते हैं कि जो आवृत्ति का मान है वह इन तरंगों में इस तरीके से बढ़ रहा है, यानी कि रेडियो तरंगों की जो आवृत्ति होगी वह क्या होगी? वह सबसे कम होगी, ठीक है। और जो गामा किरणें हैं उनकी जो आवृत्ति होगी वह क्या होगी? सबसे अधिक होगी, ठीक है। अब देखिए हम लोगों की जो आँखें हैं वह कौन सी रेज को, कौन से प्रकाश को देख पाती हैं? दृश्य किरणों को या फिर विजिबल लाइट को, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन से विकिरण होते हैं। तो जो दृश्य किरणें होती हैं या जो दृश्य प्रकाश होता है वह सात रंगों यानी कि विबग्योर में हम लोग इसको देखते हैं, ठीक है। तो जो इसमें बैंगनी रंग होता है, पहले तो यहाँ पर नोट कर लेते हैं ये क्या है, विबग्योर, ठीक है, यानी कि वॉयलेट बैंगनी रंग, इंडिगो गहरा नीला रंग, ठीक है, फिर है ब्लू जो कि हल्का नीला रंग, फिर है ग्रीन यानी कि हरा रंग, येलो यानी कि पीला रंग, ऑरेंज यानी कि नारंगी रंग और फिर रेड यानी कि लाल रंग, ठीक है। तो इन सात रंगों के विकिरणों में जो रेड कलर है यानी कि लाल रंग जो है उसके लिए जो आवृत्ति होती है यानी कि न्यू का मान होता है तीन दशमलव आठ पाँच गुणा दस की घात चौदह हर्ट्ज, ठीक है, जो कि होता है न्यूनतम इन सारे ही विकिरणों की आवृत्तियों में, ठीक है। और जो रेड कलर के लिए वेवलेंथ होती है यानी कि जो लैम्डा का मान होता है वह होता है seven point six into ten to the power minus seven metre, ठीक है, जो कि होता है अधिकतम इन सारे ही विकिरणों में, ठीक है। तो हम क्या समझे कि जो लाल रंग है उसके लिए आवृत्ति का मान क्या होगा, न्यूनतम होगा, और जो तरंग दैर्ध्य का मान होगा वह क्या होगा, अधिकतम होगा। वैसे ही जो ये बैंगनी रंग है इसके लिए जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान होता है न्यूनतम और उसका मान होता है 3.8 point eight into ten to the power minus seven metre, ठीक है। तो ये है वेवलेंथ का मान न्यूनतम किसके लिए, बैंगनी रंग के लिए, ठीक है। और इसके लिए जो आवृत्ति होती है यानी कि न्यू का मान जो होता है वह होता है 7.89 point eight nine into ten to the power fourteen hertz. तो इन सात रंगों की विकिरणों में जो लैम्डा का मान है, वेवलेंथ का जो मान है वह वॉयलेट कलर यानी कि बैंगनी रंग के लिए होता है न्यूनतम, ठीक है, जिसका मान यहाँ पर मैंने लिख दिया है 3.8 point eight into ten to the power minus seven metre.
और जो बैंगनी रंग है उसके लिए जो आवृत्ति है यानी कि फ्रीक्वेंसी है उसका मान होता है 7.89 point eight nine into ten to the power fourteen hertz, जो कि इन सभी विकिरणों में सबसे कम वेवलेंथ शो करता है। ठीक है, जो लाल रंग है वह सबसे अधिक वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य शो करता है। ठीक है, और इसकी जो आवृत्ति होती है वे इन सभी विकिरणों में सबसे कम या फिर न्यूनतम होती है। तो अगर हमें अब विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को परिभाषित करना हो तो हम लोग क्या बोल सकते हैं? हम बोल सकते हैं कि विभिन्न विद्युत चुंबकीय विकिरणों का तरंग दैर्ध्य के बढ़ते या घटते क्रम में उनको रखा जाए या फिर आवृत्तियों के बढ़ते या फिर घटते क्रम में उनको रखा जाए और सही तरीके से उनको क्या किया जाए, व्यवस्थित किया जाए, तो इससे जो स्पेक्ट्रम तैयार होता है वह क्या कहलाता है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम कहलाता है। तो आप इतना अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, फिर अगले लेक्चर में हम नया टॉपिक डिस्कस करेंगे।
अपने पाठ के बाकी वीडियोस देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर से मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए VidyaSaar. आप चाहें तो हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं www.vidyasaar.com। यहाँ पर आपको केवल अंग्रेजी के नहीं, विज्ञान और गणित के वीडियोस भी देखने को मिलेंगे। तो फिर बाकी वीडियोस के लिए मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलते हैं।